मैक्सिमम लोगों के मन में जो डाउट रहता है, जो मेरे पास सबसे ज़्यादा क्वेरी आता है, वो इस चीज़ का आता है कि भैया मैंने कभी भी DSA नहीं करा और अगर किया भी तो बहुत अच्छे से नहीं करा, लेकिन अब मुझे डर लग रहा है जब मेरा प्लेसमेंट नज़दीक आ रहा है, अब मुझे लग रहा है कि काश DSA कर लिया होता, अब मेरी प्लेसमेंट चीज़ें ख़राब हो जाएगी, मेरा करियर ख़राब हो जाएगा। मैक्सिमम लोगों के मन में यही रहता है कि DSA का डर जो रहता है बहुत ज़्यादा अंदर में हावी हो जाता है और लगता है कि अब हमारा कुछ हो ही नहीं सकता। क्यों? बिकॉज स्टार्टिंग के कॉलेज जब हम लोग ज्वाइन करते हैं तब हमें ये आइडिया नहीं लग पाता कि DSA करना कितना इंपॉर्टेंट है। टाइम इधर उधर में स्पेंड हो जाता है या कॉलेज के स्टडी में स्पेंड कर देते हैं या कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें सीखने में स्पेंड कर देते हैं, लेकिन DSA पे पर्टिकुलरली फोकस नहीं कर पाते हैं और करते भी तो इतना सीरियसली नहीं लेते हैं कि चीज़ें हमारे लिए ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि इसका इंपॉर्टेंस का कोई एहसास कभी नहीं दिलाता कि भाई बाद में काम आएगा, इसको कर लो। और ऐसे ही मैक्सिमम लोगों के साथ होता है, मेरे साथ भी यही हुआ था यार। आज की इस वीडियो में सबसे ज़्यादा अपन यही देखेंगे कि भैया अगर DSA अच्छे से नहीं किए तो क्या लाइफ खत्म हो जाता है, या हमारे पास कोई अच्छा पैकेज का ऑप्शन नहीं बचता है, या फिर DSA बाद में भी किया जा सकता है। लॉट्स ऑफ क्वेश्चंस दिमाग में चलते हैं यार, जो सबसे ज़्यादा दिमाग में आता है कि भैया अगर अब स्टार्ट करेंगे तो क्या हमारा अच्छा हो जाएगा, ये सबसे ज़्यादा लोगों के दिमाग में रहता है। लेकिन अब स्टार्ट करें तो कब स्टार्ट करें? अपन थर्ड ईयर में आ गए, फाइनल ईयर में आ गए, सेकेंड ईयर खत्म हो गया, या हम लोग वर्किंग प्रोफेशनल है, तो क्या अब DSA करेंगे तो हम अभी भी चांसेस है कि हमारा पैकेज 40 लाख, 50 लाख, 60 लाख जा सकता है। तो ये सारे क्वेश्चंस का जवाब मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं मेरी जर्नी से यार। मैंने जब कॉलेज ज्वाइन किया था, मैं 2017 में मैंने कॉलेज ज्वाइन किया था और सच बता रहा हूँ मुझे आम इमली कुछ नहीं पता था computer साइंस का। मैंने computer साइंस ले तो लिया था जस्ट बिकॉज कि मुझे पता था कि एक ऐसा फील्ड है जहाँ बैठ के लैपटॉप के ऊपर आराम से काम करना रहता है, ज़्यादा कुछ दिमाग लगाना नहीं होता। लेकिन ये नहीं पता कि कितना ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ जाएगा एट the end जब आप प्रोग्रामिंग एक्चुअली में सीखते हो। तो पहला जब फर्स्ट ईयर में मैंने, मुझे लगता है मेरा जो सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का पेपर था उसमें मेरे काफ़ी कम नंबर आए थे। आई थॉट कि भाई ये तो काफ़ी ख़राब हो गया और सारे बाद बाकी सारे बच्चों के अच्छे नंबर आने लगे। तो मुझे लगा कि अब तो कुछ करना पड़ेगा बिकॉज प्रोग्रामिंग जब मेरा फील्ड है तब मुझे डेफिनेटली ये चीज़ आनी चाहिए। उस समय लैपटॉप भी नहीं था। धीरे धीरे computer साइंस जो सेंटर होते थे हमारे कॉलेजेस में, I was in N I T Hamirpur campus, तो वहाँ पे मैं computer सेंटर में बैठ के चीज़ें धीरे धीरे पढ़ाई करता रहता था, प्रोग्रामिंग सीखते रहता था। स्टार्ट कहाँ से किया था? सौरभ शुक्ला सर से। सौरभ शुक्ला सर काफ़ी फेमस यूट्यूबर है यार, उन्होंने सी लैंग्वेज पढ़ाया है, सी प्लस प्लस लैंग्वेज पढ़ाया है। देन धीरे धीरे रियलाइज हुआ कि सिर्फ लैंग्वेजेस पढ़ने से काम नहीं चलेगा, हमें प्रोग्रामिंग में क्वेश्चंस को सॉल्व करना पड़ता है। अब उस समय लीट कोड का उतना ज़्यादा ट्रेंड था नहीं, तो क्या किया जाए? जितने भी सीनियर से मैंने बात करी, दे आर लाइक कि भैया तुम एक काम करो, कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग करो। अगर तुम सीपी के क्वेश्चन सॉल्व करते हो तो डेफिनेटली जो लेवल रहता है सीपी का वो काफ़ी ज़्यादा रहता है, और जो इंटरव्यू में जो क्वेश्चंस पूछते हैं डेटा स्ट्रक्चर रिलेटेड वो काफ़ी कम रहता है। बट ऑब्वियसली जब तुम्हें काफ़ी हार्ड चीज़ करने की प्रैक्टिस रहेगी, तुम्हें आसान चीज़ें थोड़ी, जो छोटी छोटी आसान चीज़ें रहेगी उसको तुम ईजिली कर ले जाओगे। आई थॉट की बात में दम है। मैंने कोड सेव करना स्टार्ट किया, कोड सेव में काफ़ी सारी चीज़ें करी। पैरेलली मुझे लगा कि यार कोड सेव में मेरा जो पकड़ है, जो कॉन्फिडेंस है, जो वहाँ पे कॉन्टेस्ट होते थे उसमें मेरे रैंक्स अच्छे आने लगे। आई थॉट के काम करते थे, वीडियो बनाना स्टार्ट करते। धीरे धीरे मैंने यूट्यूब चैनल भी स्टार्ट कर दिया, वीडियोस बनाने भी स्टार्ट कर दिया। लेकिन अभी तक सिर्फ मैंने सीपी ही किया था, ठीक है, और ये फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का स्टार्ट आधा निकल चुका था।
देन अब ना जब सीपी जब करने लगो तो धीरे धीरे कॉन्टेक्स्ट जो टॉपिक्स होते हैं वो थोड़े टफ होने लगते हैं। बिकॉज़ क्यों? हमें DSA के बेसिक्स कॉन्सेप्ट नहीं पता होते कि स्टैक्स का कब यूज़ करना है, डायनेमिक प्रोग्रामिंग क्या होता है। फिर मुझे लगने लगा भाई ये सी पी यू पी अपने बस की चीज़ है नहीं, इसे छोड़ देते हैं। और मेरी सबसे गलती वहाँ पे थी एक कि मुझे पिवट नहीं करना चाहिए था, छोड़ना नहीं चाहिए था। मुझे दूसरे प्लेटफॉर्म के थ्रू, जैसे कि जो अब के जो लेटेस्ट ट्रेंडिंग प्लेटफॉर्म चल रहे हैं, लीट कोड हो गया, इंटरव्यू बीट हो गया, गीक्स फॉर गीक्स हो गया, इन सारे प्लेटफॉर्म पे मुझे क्वेश्चंस बेसिक बेसिक्स प्रैक्टिस करते रहने चाहिए थे। बट मैंने वहाँ पे सोचा कि यार अब एक पॉइंट पे ऐसा लगता है ना कि चीज़ें जब टफ होने लगती है तो मुझे लगता है अब नहीं होगा मुझसे। मुझे लगा कि मैं इस चीज़ के लिए बना ही नहीं हूँ, बिकॉज और भी जितने कॉन्टेस्ट होते थे कोड फोर्सेस ये सब में कॉलेज के लोग काफ़ी अच्छा कर रहे थे। आई थॉट कि हो सकता है मेरा दिमाग इतना कमज़ोर है कि हमसे ये सारी चीज़ें होगी ही नहीं। मैंने पिवट कर दिया, शॉर्ट के रहने देते हैं इसको, ये हमारी बस की चीज़ें नहीं हैं। Then I switch into the back end development. उस समय हमारे पास हमारे कॉलेज में एक इंटर्नशिप आया था गवर्नमेंट इंटर्नशिप को लेके, तो उसमें मेरा सिलेक्शन हो गया था। उसमें सिलेक्शन क्या हुआ था बेसिकली, जिनको समर ब्रेक में कॉलेजेस में रुकना था वो रुक जाए, अगर वो रुकते हैं तो वो उस इंटर्नशिप पार्टिसिपेट ले सकते हैं। अब भाई गर्मी की छुट्टियों में कौन रुकना चाहेगा कॉलेजेस में, बट मैं रुकना चाहता था। आई वाज के वहीं रहेंगे आराम से, ठंडी ठंडी जगह हिमाचल में आराम से करते हैं इंटर्नशिप। फिर मैंने उस इंटर्नशिप के दौरान सबसे ज़्यादा सीखा नोड जेएस, जिसको हम लोग बैक एंड डेवलपमेंट में यूज़ करते हैं। नोड जेएस मैंने काफ़ी अच्छे से सीखा, मुझे इंटरेस्ट आने लगा। क्यों इंटरेस्ट आने लगा? तुमने कुछ लाइन ऑफ कोड लिखा और तुम्हें वो चीज़ें दिखने लगी। तुम बैक एंड में डेटाबेस बना रहे हो, डेटा स्टोर कर रहे हो, बटन्स दिख रहे हैं, क्लिक कर रहे हो, तो तुम्हें कोड करने के बाद चीज़ें दिखने लगती है, तो एक अलग इंटरेस्ट जनरेट होता है, अरे भाई ये तो बड़ा अच्छा चीज़ है, इसको कर सकते हैं। मैंने फिर बैक एंड डेवलपमेंट में काफ़ी इंटरेस्ट बनाना स्टार्ट कर दिया और मेरा इंटरेस्ट इतना ज़्यादा डेवलप हो गया कि मैंने बैक एंड डेवलपमेंट में काफ़ी सारी चीज़ें सीखी, काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स बनाए, काफ़ी सारे टूल्स को यूज़ किया। लेकिन पैरेलली DSA का टच पूरा छूट चुका था। थर्ड ईयर के एंड एंड तक मुझे रियलाइज़ हुआ भाई DSA अच्छे से करना पड़ेगा। बट पैरेलली मैं क्या करता था ना, मेरे तब तक यूट्यूब जो चैनल क्रिएट हो चुका था, काफ़ी लोग डिमांड करते थे भैया DSA के वीडियोज़ लाओ, तो मैं खुद DSA पढ़ता था, फिर DSA के वीडियोज़ बनाता था, लेकिन वो उतना कॉन्फिडेंस वाला फील नहीं था। क्यों? बिकॉज उस समय तक DSA मुझे बहुत अच्छे से मेरे बाय हार्ट नहीं था, राइट। मैं पढ़ता था और पढ़ाता था, ठीक है, लेकिन एक्चुअली में मैंने खुद बहुत ज़्यादा DSA क्वेश्चंस कर नहीं रखे थे और उसका इम्पैक्ट मुझे बाद में प्लेसमेंट के टाइम पे पता चला। भाई DSA क्वेश्चंस अगर आपने अच्छे से प्रैक्टिस नहीं कर रखे तो बड़ी बड़ी इंटरव्यूज़, जैसे जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती है, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, गूगल हो गया, इन सारी कंपनीज में आपको चांसेस काफ़ी कम हो जाता है, ठीक है, क्योंकि DSA क्वेश्चंस तो वहाँ काफ़ी अच्छे से पूछते हैं, मैं डेवलपमेंट नहीं चेक करते, but I was very good in development वाला पार्ट, ठीक है। लेकिन डेवलपमेंट के बेसिस पे I crack my first company of around seven L P A, ठीक है। आई थॉट कि भैया DSA के तो उतना साथ दिया नहीं, लेकिन डेवलपमेंट साथ दे दिया, क्यों? और डेवलपमेंट में काफ़ी इंटरेस्ट आ चुका था। तो इस जगह पे ना आपका लाइफ एंड नहीं हो जाता, बिकॉज अगर आपके सारे दोस्त अच्छे अच्छे पैकेजेस क्रैक कर रहे हैं, सोलह लाख, अठारह लाख, बीस लाख, उस समय जब आप सात लाख पे रहते हो, देन रियलाइज कि भाई ऐसे तो काम नहीं चलेगा। बट दैट डजेंट मीन कि मैं काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस था और काफ़ी परेशान था कि भाई मुझे अच्छा पैकेजेस चाहिए। आई थॉट कि कंपनी में सीखते हैं काम करके, कंपनी में नोड जेएस में और पकड़ बनाते हैं, ठीक है।
सिक्स मंथ मैंने काम किया, फिर मैंने कंपनी स्विच किया ब्राउज़र स्टैक में। ब्राउज़र स्टैक जब मैंने फिर स्विच किया, उसके बाद फिर आई थॉट कि यहाँ पे भी सीखते हैं, लेकिन पैरेलली मैं थोड़ा थोड़ा DSA कर रहा था, ग्राफ किया, ट्री किया, डायनेमिक प्रोग्रामिंग किया, ये सारी चीज़ें। ऐसा नहीं कि मुझे कुछ आता नहीं था यार, कॉलेज टाइम पे भी किया था, लेकिन होता है ना एक कंटिन्यूअस फ्लो में क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना, वो नहीं करता था। लेकिन on the during the job, job के साथ साथ मैं एक दो घंटे सुबह का, मॉर्निंग का, कभी भी जब समय मिल गया मैं DSA प्रैक्टिस करते रहता था। ब्राउज़र स्टैक फिर मैंने लीव किया, फिर मैंने सर्विस नाउ ज्वाइन किया। पॉइंट इज that कि कॉलेज से निकलने के बाद one and one point five year के बाद मैं काफ़ी अच्छे जगह पे प्लेस्ड हो चुका था आफ्टर टू स्विचेस, राइट। अब यहाँ पे बहुत सारे लोगों का कहना है कि भैया हमें पहली कंपनी अच्छा चाहिए। क्यों चाहिए भाई, इसका कोई रीज़न है आपके पास? अगर आपने बहुत सारी मिस्टेक्स करी हैं, बहुत सारी चीज़ें आपको अपने टाइम पे नहीं पता थी, जस्ट बिकॉज कि आपको उतना अवेयरनेस नहीं था, तो कोई बात नहीं, जब स्टार्ट करोगे तब से अगर आप अच्छे से करना स्टार्ट करोगे तो चीज़ें काफ़ी बेटर होगी। सेकंड चीज़, हम काफ़ी डरते हैं इस चीज़ को लेके कि यार हम इतना मल्टीपल स्विचेस कर रहे हैं, हमारे करियर पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। आई एग्री, लोग सवाल करते हैं इस चीज़ को लेके कि क्या रीज़न है कि आप इतना मल्टीपल स्विच इतना फ्रीक्वेंट कर रहे हो, हो सकता है कि आप बस जहाँ पैसा दिखता वहाँ जा रहे हो, लेकिन ऐसा नहीं है यार। मेरा बस इतना कहना है, हर किसी का जर्नी अलग होता है। आपको मेरी जर्नी से ये समझ में आना चाहिए कि ज़रूरी नहीं है कि अगर आपको DSA में प्रो नहीं हो अपने कॉलेज डेज के टाइम पे तो अब बाद में आपका लाइफ ख़राब हो जाएगा, फिर बाद में अच्छे कंपनीज में नहीं ज्वाइन कर सकते हो, कर सकते हो। इंटरेस्ट बिल्ड करो किसी भी एक चीज़ पे। देखो ये मैटर नहीं करता कि आपको DSA में एकदम टॉप नॉच बनना है, एकदम सबसे सुपीरियर बनना है, नहीं। मेरा ये कहना है DSA भी आना जरूरी है, बिकॉज अगर अपना सर्विस नाउ की बात करूँ तो मेरा दो राउंड स्टार्टिंग का DSA हुआ था भाई। DSA में प्रॉब्लम सॉल्विंग लोग पूछते हैं बिकॉज ये बेसिक क्राइटेरिया है अगर आपको किसी भी कंपनी में काम करना है, अच्छे कंपनी में खासकर, ठीक है। पॉइंट इज दैट कि ये थोड़ा मन से ना एक जो एक मिसकंसेप्शन चला आ रहा है ना कि कॉलेज से निकलने के बाद डायरेक्टली हम गूगल में जाएंगे, पचास लाख का पैकेज लेंगे, ये बस दिमाग से निकाल दो। देखो अगर मैंने कॉलेज से निकलने के बाद डेढ़ साल बाद अगर मैंने कोई अच्छी कंपनी क्रैक की है, I guess it's not that bad, ठीक है। ठीक है, आप बोलोगे कि भैया आप और लोगों से एक साल पीछे हो, लेकिन ऐसा नहीं है भाई। आपने जब दो स्विचेस किया, आपने टोटल तीन कंपनी में काम किया, आपके पास एक्सपीरियंस ज़्यादा है, आपने डिफरेंट डिफरेंट डाइवर्सिफाइड प्रोजेक्ट्स में काम किया है, आपने डिफरेंट डिफरेंट टूल्स पे काम किया, ज़्यादा लोगों से मिला है, ये भी अपने आप में एक एक्सपीरियंस है। तो इसको पूरा का पूरा लाइफ का एक्सपीरियंस की तरह लिया करो। ये बस एक रेस नहीं है कि कॉलेज से निकलने के बाद किसका कितना पैकेज लगा, कौन कितना अच्छा ज़िंदगी जी रहा है, ये चीज़ें एट द एंड मैटर नहीं करेंगे आपके लिए, आप बात मान के देखो। लेकिन भैया आप एक बात बताओ, तो क्या हम DSA करना छोड़ दें? जो जैसा चलता है चलने देता है, जब ज़िंदगी में कुछ मैटर ही नहीं करता तो चलने दो जैसा चल रहा नहीं। मेरा कहना, जिस दिन से जागे हो, जिस दिन से पता चला है कि अच्छा DSA भी इंपॉर्टेंट है, उस दिन से करना स्टार्ट करो। दो घंटा दो, तीन घंटा दो, लेकिन करो। जिस दिन से पता चला है कि भाई मोंगो डीबी और डेटाबेस भी करना इंपॉर्टेंट है, सीक्वल भी आना जरूरी है, उस दिन से उस चीज़ को प्रैक्टिस करना स्टार्ट करो। ना कि जो चला गया, जो समय निकल गया सो निकल गया, डैट्स फाइन। ये एग्जैक्टली यही पाथ है आगे बढ़ने का, यही जर्नी है। कोई फिक्स स्टेट नहीं है कि आप बैठे रहोगे, आपको सब कुछ आ जाएगा, सब कुछ पढ़ लोगे और आपका जॉब हाथ में आ जाएगा, नहीं।
आपको फिर भी फाइट करना पड़ेगा, अप्लाई करना पड़ेगा, इंटरव्यू देना पड़ेगा। And that's the actually beauty of this journey. आप बात मान के देखिए, मैं ये नहीं कह रहा कि वो DSA में प्रो बनना जरूरी है या फिर आपको बैकएंड में प्रो बनना जरूरी है। आपको हर चीज़ों का पता होना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली सॉफ्टवेयर इंजीनियर मतलब होता है उसको सारी फील्ड्स का नॉलेज है, सारी चीज़ें पता है, सारा एक्सपीरियंस फेस करने के लिए बंदा तैयार है। आप इस चीज़ को लेके मत बैठा करो कि DSA अभी तक हमने नहीं किया तो हमारा लाइफ आगे ख़राब हो गया। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है टीसीएस, विप्रो जैसे कंपनी से भी वो गूगल में गए हैं यार, एंड बहुत ही बिना कॉलेज के बच्चे भी गूगल में गए हैं और 40-50 लाख 60 लाख का पैकेज क्रैक किए हैं। तो दैट्स नॉट बिग डील जितना आप सोचते हो चीज़ों को लेके कि हमारा कुछ हो ही नहीं सकता। तो आई होप यार आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। तो प्लीज़ अगर आपको लगता है किसी तरह का आपको डाउट है, मन में कोई शंका है, कमेंट में सेक्शन में प्लीज़ बताओ आप मुझे, मैं डेफिनेटली आपका हेल्प करूँगा। मेरे साथ लिंक्डइन में कनेक्ट करो अगर अभी तक लिंक्डइन में कनेक्ट नहीं किया है तो। बात बाकी या मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय, सायोनारा।